देखे दोस्तों वो तो आपने सुना ही होगा कि एकदम से हालात बदल गए, जजबात बदल गए, तो यह ऐसा ही कुछ इस नई वेकंसी के साथ हुआ है, जो सोचा था बिल्कुल उसके विप्रीट हुआ है, बहुत बड़े-बड़े बदलाव के साथ इस वेकंसी का detailed official notification जार इन दोनों पोस्ट के उपर वेकंसी आई हुई है, बेस तो इस recruitment को कंड़क करा रहा है, देखे दोस्तों, बेस तो बेस तो बेस तो बेस बड़े-बड़े बदलावों के साथ, पूरा recruitment प्रोसेस बदल चुका है, तो चलिए अच्छे से एक एक चीज़ को समझते हुए चल देखे दोस्तों, ये पूरा notification जारी हो चुके, official website के उपर online phone भी आज से start हो चुके है, vacancies को अगर हम discuss करें, वैसे मैंने आपको last video में बता दिया था, total number of vacancies दोनों पोस्ट को combine करके 1526 याँपर निकली हुई है, ये head constable की vacancies आप देख सकते है, BSF में total vacancy 302 है, CRPF की total vacancy 282 ह ITBP में 163 है, male और female को मिलाकर, CISF में 496 vacancies है, SSB की 5 vacancy है, Assam Rifle के अंदर 35 vacancies निकली हुई है, ASI की post के बारे में अगर हम बात करें, BSF की 17 vacancies है, ASI की CRPF की 21 है, ITBP की 56 है, CISF की 146 और SSB की 3 vacancies यहाँपर निकली हुई है, देखे दोस्तों, online phone इसके आज याने की 9 जुन 2024 स स्राट हो चुकिए, FOM की जो last date है, वो 8 July 2024 रखी गई है, बात कर लेते हैं, FOM fees वगेरा के बारे में, General OBC, EWS के डिगरी वालों के 100 रुपे FOM fees चार्ज के गई हैं, बागी ST, SC, PH और female candidates के यहाँपर कोई भी FOM fees चार्ज नहीं के गई हैं, अब बात करेंगे भाई, सबसे प भड़िया बात है, बागी OBC के डिगरी के candidates को 3 साल का age में relaxation मिल जाएगा, STAC वालों को 5 साल का age के अंदर relaxation देखने को मिल रहे हैं, education qualification में वही 12 पास मांगा गया है, दोन ही post लिए education qualification में आपकी as on first of August 2024 तक calculate होने वाली है, अब finally बात करेंगे selection procedure के बारे में, जब आप इस व फर्स में आपके physical standard test और physical efficiency test conduct रहे जाएगा, physical standard test उसको बोलते है, जिसमें आपकी measurement होती, height weight test होता है, efficiency test उसको बोलते है, जिसमें आपकी running वगेरा होती है, clear है, तो भाई पहले इसमे physical test होगा, idea लगा जा रहा थे कि पहले exam conduct रहे जाएगा, लेकि नहीं, पहले physical test ही होगा, second stage में आपका computer based test रखा गया और पूरी तरीक से online exam conduct कराया जाएगा, offline OMR based exam नहीं है, stage third में आपका skill test होगा, उसी के साथ document verification होगा, और उसी के साथ same day पर आपका medical examination conduct कराया जाएगा, तो कितने बड़े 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 बदलाव के गए, पहले stage physical test की होगई, फिर आपका online exam ह और तीसरे नमबर पर सारी चीज़े एक साथ conduct कराया जाएगे, clear है, देखें दोस्तों अगर आप दोनों post को लेकर interested है, दोनों post लिए आप eligible है, तो दोनों post लिए form भी आप apply कर सकते हो, form आपको अलग-अलग apply करना पड़ेगा, दोनों post का selection procedure भी अलग-अलग चलेगा, हाल इसकल standard test ही देख लीजे, सबसे पहले height weight chest देख लीजे, male candidate की इसमें जो height रखी गई है, general OBC SC category की 165 cm है, male candidate की general OBC SC category की जो chest है minimum 77 cm है, after expansion 20 cm होनी चाहिए, male candidate जो special category से बिलों करते हैं या फिर ST category से बिलों करते हैं, उनकी height 112.5 cm है, chest वही 77 to 82 cm रखी गई है, clear है, बाकी other result category है, उनको age में relaxation है, female candidates की height देख लीजे, 155 cm यहाँ पर है, और बाकी की other result category की female candidates है, उनकी 150 cm यहाँ पर height रखी गई है, physical efficiency test, पहले idea लगाय जा रहा था कि भाई, इसमें running वगएरा नहीं होगी, केवल measurement test होगा, लेकिन इसमें running होगी, running कितनी है, male candidates के लिए 600 meter की running रखी गई है, जो कि आपको 6 minutes 30 seconds के अंदर qualify करनी है, वही पर female candidates के लिए जो running रखी गई है, वो 800 meter की है, जो कि आपको 4 minutes 45 seconds के अंदर qualify करनी है, तो भाई, इसमें दोड़ आपकी होगी, इस चीज का ध्यान दखेगा, दोनों category की मैंने बता दी, यह आपका पूरा physical test है, इसके अलावा और क कुछ भी नहीं होगा, और physical test आपका qualifying ने चारे, कोई भी extra additional mark आपको नहीं दिया जाएगा, clear है, physical test qualify करने के बाद आपको second stage के लिए बुलाए जाएगा, जिसमें आपका exam कंड़ रहे चाहेगा, exam आपका same as it is वही है, जो कि मैंने आपको कल वाले वीडियो में बताए था, पहले, पहला subject आपका हिंदी और फिर इंग्लिस रहेगा, जो कि एक optional है, या तो आप हिंदी के question solve कर लो, 20 question, 20 number के अंदर, फिर आपका reasoning आएगा, 20 question, 20 number के अंदर, numerical aptitude आएगा, 20 question, 20 number के अंदर, clerical aptitude आएगा, 20 question, 20 number के अंदर, बहुत सारे लों clerical aptitude को लेकर confusion में है, बच् आगे जाओंगा computer knowledge से 20 question 20 number के अंदर ये तो है फिरी के समझे मेरा favorite subject है तो भाई ये 100 question solve करने के लिए आपके पास एक घंटा 40 minute यानी की 100 minute रहने वाली है सायद exam में negative marking नहीं होगी notification में negative marking के बारे में कोई जानकारी नहीं दे रखिया है ठीक है जहां तक मैंने देखा है मुझे नहीं मिला तो सायद exam में negative marking आपकी नहीं होने वाली है ठीक है clear है अगर कोई update आएगा मैं आपको inform कर दूँगा देखें दोस्तो ASI की post के लिए ASI की post के लिए total number of frequencies के 30% 30 30 times 30 गुना candidates को qualify के जाएगा head constable की post लिए 10 गुना candidates को qualify के जाएगा skill test के लिए ठीक है तो exam होने के बाद एक initial qualifying cut off बनने वाली है category wise जो की decide करेगी कि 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 आप final stage यानि की skill test, medical test, document verification के लिए qualify कर रहा फिक नहीं कह रहे हो ये एक final merit नहीं है final merit आपकी बाद में बनेगी एक initial qualifying cut off होती है ठीक है अब आगे बढ़ने से पहले, skill test के ओपर बढ़ने से पहले हम यहाँ पर discuss करेंगे इसके exam का complete details syllabus लोग आई दोस्तों ये है इसकी पांचों subject का detailed exam syllabus जिसमें से आप Hindi language का exam syllabus देख सकते हो क्या क्या आएगा फिलिंड ब्लैंक, synonym, antonyum सी spelling check साथ ही आपका idiom, phases, one word, substitution, improvement of sentence, active, passive voice आने वाले, verb आने वाले, conversation, direct, indirect speech आपके आने वाले है comprehensive, close test आपके ये सारी चीज़े आने वाले है अगर आप Hindi के student हो तो आप Hindi का syllabus देख सकते हैं जिसमें आपका ये पुरा Hindi का syllabus है, खिरिया ये वग्यारा, समास वग्यारा, जोगे आज स्क्रीन के ओपर देख रहे है general intelligence reasoning का syllabus आपके सामने screen के ओपर है, note कर सकते है, screenshot ले सकते है numerical aptitude वही आपका mathematics वाला portion ये देख लिजे साथी clerical aptitude बच्चों का खेल है, बहुत ही easy है, आप आसानी से कर लोगे numerical aptitude में आपका arithmetic भी आएगा, इस चीज़ का ध्यान रखेगा, ये लिखा हुआ है इनोने, mathematical operations के लिए है numerical aptitude वही address वगएर आपको match करने होते हैं, बहुत बड़ी बात नहीं होती आपको spelling match, spelling check, error check करने होते है, sporting error निकालने होती है computer knowledge से वही basic questions आने वाले है, computer operating system से history of computer operating system साथी abbreviation से questions आने वाले है, ms word, ms excel, shortcut keys से questions आने हैं इंटरनेट वगएर से basic question है कर लोगे, तो ये पूरा सलेबस है, सलेबस इसका मैंने PDF format में telegram channel के अंदर provide करा दी है, वहाँ से download करके आप देख लीजेगा, ठीक है link discussion box में है, third stage, जिसमें आपका पहले skill test conduct रहा जाएगा, skill test जो होगा पहले head constable की post का देख लीजे, कुछ भी नहीं है, हिंदिया फिर इंग्लिस की आपको typing करनी है अगर आप इंग्लिस में typing करना चाहते हो, तो आपकी speed होनी चाहिए 35 word per minute की, अगर आप इंग्लिस की typing करना चाहते हो, तो आपकी speed होनी चाहिए 30 word per minute की, ठीक है वहीं पर अगर आप एक, मतलब, sorry, इससे पहले ये देख लीजे, 10 minute, 10 minute का आपको, 10 minute दी जाएंगी typing test के लिए हिंदी वालों को 300 word का एक paragraph दिया जाएगा, इंग्लिस वालों को 350 word का paragraph दिया जाएगा, जो कि आपको type करके दिखाना होता है, ठीक है अगर आपने ASI की post के लिए phone apply के है, तो इस tenography test से आपको होकर गुजरना पड़ेगा, 10 minute के आपको एक dictation बोली जाएगी, 80 word per minute की speed से आपको short hand में लिखना होगा, 10 minute में 800 word आपको बोले जाएगे, 80 word per minute की speed से short hand में आपको लिखना होगा, उसके वाल, इंग्लिस मीडियों आपको 50 minute transcript करने के लिए दे जाएगा, लिखना होगा, अब आप एक माइंड में एक और सवाल आ रहा होगा, अगर हम हिंदी में टाइप करते हैं, तो हिंदी में कौन सा phone चलता है, तो हिंदी में जो phone चलने वाला है तो मंगल phone चलेगा, और बाकि इंग्लिस का तो ही की होत है यानि कि 5% हो जाता है 800 वर्ड का 40 लगभग यानि कि 40 वर्ड अगर आपने गलती कर दी है शोट हैं में ट्रांस्किप्ट करने में तो उसकी छूट है आप तब भी क्वालिफाई कर जाओगे किलियर है तो भाई यह आपका पूरा skill test हैने वाला है skill test दोनों post का qualifying nature होगा कोई आपको एक्सट्राइडीसल मार्क नहीं दिये जाएंगे अगर आपको फिलाल typing test typing या फिर standardography नहीं आती फिर भी आप apply कर सकते हो क्योंकि पहले आपका इसमे physical test होगा फिर आपका exam होगा तब जाकर आपका skill test रहाए जाएगा देगे दोस्तों सेम डे पर आपका document verification भी होने वाला है ठीक है ठीक है आपका medical document आपको सभी अपने original document verify कराने होंगे साथी सभी document की एक एक photocopy self tested करके आपको submit कराने होगी सभी document आपके कुछ इस तरीके से है साथ ही आपका medical test होगा जिसमें आपके eyesight सबसे important हो better eye आपको होनी चाहिए साथ ही color blindness test आपके इसमें होते है टेट्व अगेरा की locations देखी जाती है ठीक है टेट्व का size 1 by 4 तक है अगर इससे नीचे है तो आप qualify कर जाए जाद आपका नहीं होना चाहिए ठीक है टेट्व का content क्या है वो भी matter करता है कौन सा चलेगा अगर आप remove करा लेते हो tattoo को तो आप qualify कर जाए आपको medical मिल जाता है और अगर tattoo दिक्कत कर रहा है तो आप उसको remove करा सकता है आपको time मिल जाता है ठीक है आपको medical मिलता है ऐसे नहीं कि आपको disqualify किया जाता है तुरंट के तुरंट ठीक है तो भाई यह आपका medical test तो third stage पूरी qualifying नेचार आपको कोई भी एक्टर रिसनल मार्क नहीं दे जाएंगे third stage को qualify करने के बाद बार यह आती है final selection की final selection के वल और के लोग ए exam की marks के basis पर हो गया exam कितने number का था आपका 100 number का था तो 100 number में से एक final merit बनेगी और यह merit आपकी category वाइस तो रहेंगी साथ ही force wise भी रहने वाल है मतलब CRPF General OBC STSC की अलग रहेगी BSF General OBC STSC EWS की अलग रहेगी CISF General OBC STSC की अलग रहेगी जिस भी force की cutoff को आप qualify कर रहे होंगे finally उसी force के अंदर आपको posting दी जाएगी जो format SSC Constable GD में चलता है force distribution का वही यहाँ पर लगने वाल है form apply करते टाइम आपसे force preference मांगी जाती है कि मैं first preference CRP BFC ISF Second BSF इस तरीके से देना चाता हूं तो उसके basis पर आपको force मिलती है यहाँ ठीक है तो एक साथ आप सभी post को qualify भी कर सकते हो अगर आपके अच्छे marks है selection होने के बाद salary कितनी मिलने वाली है देखें दोस्तो assistant of sub inspector की level 5 की यह post है ठीक है level 5 की post है grade पे आपका 2800 रुपे होता आपके basic page के साथ आपका dearness allowance, of student allowance, children education allowance जुड़के 56,000 आपके हाथ में salary आती है ASI की post के ओपर ध्यान से सुन लीजे अगर हम head constable की बात करें तो 2400 पे grade पे वाली post है level 4 की salary आपको इस post के ओपर मिलेगी basic पे आपका 25,500 है इस post के ओपर जो आपकी initial salary है वो around 40,000 के आसपास रह अपना आप में बहुत अच्छी है इसके post के ओपर 25,000 तक आपकी final salary रहती है ठीक है तो salary के कोई भी problem नहीं है salary बहुत बढ़िया है वहीं पर exam centers आपको all over India के अंदर देखने को मिल जाएगे जब आप इसको online form apply कर रहे होगा आपके पास एक option रहेगा जहां पर आप अपनी choice के according exam center को preference दे सकते हो all over India के अंदर exam center है physical centers भी आपको all over India के अंदर मिल जाएगे आपको अपने hostate में exam center मिल जाएगा job location आपको पता ही है दोस्तो forces है जिस force keys की posting जिमेदारी जहां होती है वही पर आपकी job location रहने वाली all over India के अंदर आपकी job location रहने वाली है ठीक है बागी दोस्तो बात करें promotions opportunity की head constable की post से आप SI की post के पहुंच जाते हो बागी दोस्तो इस vacancy का complete detailed official notification आपको way to success telegram channel के अंदर मिल जाएगा form apply करने का link इसी वीडियो के नीचे discussion box में मिल जाएगा फटफट apply कर दीजे next video best book के regarding लेकर आऊँगा कौन सी बुक से आपको preparation करनी चाहिए ताकि आप इस exam को घर बैटे crack कर सको अगर कोई doubt बन रहो ना बिंदास comment करके पूछेएगा अगर बहुत साथे लोग के major doubts है तो उनको एक separate detail video में cover करा दूँगा चिंता मत करेए बागी exam को crack करने के strategy भी आपके साथ लेकर आँगा physical test का procedure क्या रहता है अगर आप चाहो तो उसके regarding भी एक full detail video लेकर आजाँगा क के लिए हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतने ही था पसले आई हो लाइक करेगा दोस्तों के साथ शेयर करेगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मिलते अगली वीडियो में बहुत इजल तब तक के लिए चाहिंत